नमस्कार दोस्तों, आप सबको फिर से हमारा चैनल UN Techworld में स्वागत है। आज इस वीडियो टॉपिक के अंदर आपको बता रहे हैं बिना रजिस्टर्ड mobile number का आप aadhar card को ऑनलाइन में कैसे डाउनलोड करना, वो भी आप घर बैठे बैठे डाउनलोड कर सकते हैं, या आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हो या लैपटॉप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हो तो। लेकिन उसके लिए आपको ज़रूरत का किसी एक mobile number चाहिए और आपका आधार नंबर का जरूरत पड़ेगा। वो प्रोसेस कैसे है उसका बारे में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। सबसे पहले आपका फोन या डेस्कटॉप लैपटॉप में गूगल क्रोम ओपन कर देना। यहाँ पे आपको लिखना आधार डाउनलोड, एंटर कर देना। यहाँ पे UIDAI का जो वेबसाइट है वो पेज यहाँ पे जो लिंक है हमारा डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, उस लिंक को यहाँ पे खोल देना है। खोलने के बाद यहाँ पे UIDAI का जो पेज है वहाँ पे आधार का खुल जाएंगे। यहाँ पे आपको नीचे जाना है डाउनलोड आधार, ये आप डायरेक्ट आप खोल सकता है। यहाँ पे डाउनलोड आधार में जाओगे तो आपका यहाँ पे इस तरफ एक होम पेज खुल जाएंगे। अगर आपका पास लॉगिन आईडी होगा तो आप यहाँ से डायरेक्ट लॉगिन करके खोल सकते हैं, लेकिन आपका पास otp चाहिए उसके लिए। आपके पास otp नहीं है तो ये ऑप्शन काम नहीं करेगा। वो भी फिर भी हम आपको दिखा देते हैं। डाउनलोड आधार में गया, यहाँ पे देखिएगा आपका जो एंटर आधार नंबर है यहाँ पे एंट्री करना और कैप्चा डालने के बाद सेंड otp करेगा तो ये ऑप्शन आपका रजिस्टर्ड mobile number के अंदर चला जाएगा। लेकिन इस ऑप्शन में हम नहीं जाएंगे, हम अभी जाएंगे बिना otp को कैसे डाउनलोड करना है, क्योंकि आज के दिन में आधार का यूज बहुत ज्यादा हो गया, तो आप बिना otp को कैसे डाउनलोड करना उसका बारे में बता रहे हैं। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देखिएगा ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड, इस ऑप्शन को क्लिक कर देना। ये आपको विद इन सेवन डेज के अंदर आपका घर पे पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर, जो आधार नंबर आपके पास है उस 12 अंक का आधार नंबर को यहाँ पे एंट्री करना है। आधार नंबर एंट्री करने के बाद नीचे जो आपका कैप्चा, अगर कैप्चा में कुछ लेटर्स आपको कैपिटल लेटर्स समझ में नहीं आ रहा है तो उसके लिए यहाँ पे रेफरेंस के ऊपर क्लिक कर देना, कैप्चा रेफरेंस हो जाएंगे। उसके बाद आप कैप्चा को एंट्री कर देना है। कैप्चा एंट्री करने के बाद एक ऑप्शन है my mobile number is not registered, इस ऑप्शन को चूज कर देना है, क्योंकि इस ऑप्शन चूज नहीं करेंगे तो रजिस्टर्ड mobile number के अंदर ये चला जाएंगे। इस ऑप्शन को हमने चूज किया। यहाँ पे आपका हाथ में जो एग्जिटिंग mobile number है उस mobile number को यहाँ पे एंट्री करके सेंड otp के ऊपर क्लिक कर देना है। तो otp जनरेटेड सक्सेसफुली आ गया। आपका जो mobile number है यहाँ पे otp भी आ गया। यहाँ पे otp को एंट्री कर देना है। otp एंट्री करने के बाद यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन है, इसको एक्सेप्ट करना है। और यहाँ पे दे रहा है कि आपको टर्म्स एंड कंडीशन में पचास रुपया को चार्जेस लगेंगे क्योंकि आधार पीवीसी कार्ड का, तो इसको आप स्पीड पोस्ट में रिसीव कर सकता है। तो ओके कर देना और यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना।
तो सबमिट क्लिक करते हुए यहाँ पे जो प्राइवेसी रीजन है, आपका डेमोग्राफिक डाटा को यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको चाहिए क्या, Aadhar card. तो यहाँ पे जो hereby confirm that I have read the understand the payments and cancellation refund process, इसको एक्सेप्ट किया। उसके बाद मेक पेमेंट में जाना। उससे पहले यहाँ पे एक सर्विस रिक्वेस्ट नंबर है, जो सर्विस रिक्वेस्ट नंबर से आप इसको ट्रैक करने में आसान रहेगा जब ये काम करेगा आपका पेमेंट होने के बाद। तो यहाँ पे मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक किया तो मेक पेमेंट में आपको कई सारे ऑप्शन दे रखे हैं। आप जो भी ऑप्शन है आपको सूटेबल है उस ऑप्शन को यहाँ पे चूज कर लेना। हम फिलहाल के लिए यूपीआई ऑप्शन को चूज किया। यूपीआई ऑप्शन में भी कई सारे पेमेंट है, आप जो यूपीआई ऑप्शन यूज करें उस यूपीआई को चूज कर देना। फिलहाल के लिए हमने गूगल पे यूज कर रहे हैं तो गूगल पे का हमने चूज किया। इस ऑप्शन को एंट्री करने के बाद वेरीफाई कर देना। वेरीफाई करने के बाद आपको लिंक आपका मोबाइल पे चला जाएगा। यहाँ पे ये वेरीफाई हो गया है और इसको प्रोसीड कर देना। प्रोसीड करते हुए आपका फोन पे ये ऑप्शन चला जाएंगे, कौन सी, आपका यूपीआई का पेमेंट लिंक। जैसे आप पे कर दोगे आपको विद इन फ्यू सेकंड के अंदर ये पेज रिवर्ट होकर के आपका सर्विस रिक्वेस्ट नंबर के साथ में आपको आ जाएंगे। हमने अभी यूपीआई पेमेंट को पेमेंट कर दिया है, यहाँ पे सक्सेस हो गया। जैसे सक्सेस हो गया यहाँ पे ट्रांजैक्शन डिटेल्स आ गया है, एसआरएन नंबर भी आ गया है। अभी यहाँ पे जो दिया हुआ कैप्चा, इस कैप्चा को एंट्री करना है। एंट्री करने के बाद यहाँ पे जो डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट है, इस एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड कर देना है। जैसे डाउनलोड हो जाएगा, मैं इस एक्नॉलेजमेंट को ओपन कर लेता हूँ तो आपको इस तरफ आपका पेमेंट रिसिप्ट मिल गया है। इस रिसिप्ट से जो आपका सर्विस रिक्वेस्ट नंबर है, इससे आप यहाँ पे आपका आधार नंबर को ट्रैक कर सकते हैं या कहाँ तक पहुंच गया करके। तो इतना ही था दोस्तों आज का टॉपिक में, बिना आधार नंबर का जो रजिस्टर किया हुआ mobile number के साथ कैसे Aadhar card को डाउनलोड करना। इस वीडियो के अंदर आपके पास कोई भी डाउट होंगे आप हमारा कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। और जो Aadhar card download करने का जो लिंक है हमारा डिस्क्रिप्शन में दे रखे, आप डायरेक्ट वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद करते हैं कि बिना mobile number का भी Aadhar card download कर सकते हैं करके। हम फिर मिलेंगे अगली नया टॉपिक में। उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि आप यदि इस चैनल में नया हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका दोस्तों को भी शेयर करें। साथ में इस वीडियो को जितना आपसे दोस्तों को भी शेयर करना उतना शेयर करें। हम फिर मिलेंगे अगले नया टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।